अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम the journey of chocolate chapter 3 की कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं। आपको पता है कि Chocolate का Journey जो है वो कोको ट्री से शुरू होता है, फिर उसमें से पॉट्स में से बीन निकाले जाते हैं, उनको ड्राई किया जाता है, उनको क्रश किया जाता है, उनमें फ्लेवर्स ऐड किए जाते हैं और फिर Chocolate पैक की जाती है फैक्ट्री में। इसी तरह हमारी ज़िंदगी भी एक सफ़र है। हम पैदा होते हैं, स्कूल जाते हैं, काम करते हैं और फिर हम इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो my dear student, हमें कुरान को तर्जुमे से पढ़ना चाहिए कि हम किस तरह से अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अपने सबक की तरफ आते हैं। आज हम करेंगे Preposition. Preposition जो है, what are preposition? Prepositions are connecting words, bridge words. वो Preposition वो वर्ड्स हैं जो कि वर्ड्स को आपस में जोड़ते हैं। They show relationship, ये एक वर्ड का दूसरे से ताल्लुक बताते हैं। A preposition precedes a noun, precedes noun या प्रोनाउन से पहले आती है। To show nouns or the pronouns relationship to another word in the sentence, और उसका ताल्लुक दूसरे अल्फाज जो होते हैं जुमले में उनसे बताती है। Preposition of position indicate where something is. Preposition of position जो है वो बताती है कि कौन सी चीज कहाँ पे है। मसलन the rabbit is under the bed. अब रैबिट जो है वो कहाँ पे है? Under the bed. तो रैबिट की पोजीशन जो है वो वर्ड अंडर हमें बता रहा है, तो ये अंडर is Preposition. इसी तरह नेक्स्ट एग्जाम्पल में है our school is between the park and market. हमें इससे पता चलता है कि स्कूल जो है वो पार्क और मार्केट के दरमियान में है, तो between is a preposition. A lamp hung over the table. अब हमें ये पता चल रहा है कि ओवर the table यानी टेबल के ऊपर एक लैंप है जो लटका हुआ है, तो ये ओवर जो है ये Preposition ऑफ पोजीशन है। The cat climbed up the tree. Up the tree दरख्त के ऊपर, तो ये अप जो लफ्ज है हमें बताता है कि कैट की पोजीशन क्या है। I saw people around the side of the garden. Around उसकी uh, तरफ। I saw मैंने देखे लोग around the side of the garden, बाग के इर्द गिर्द।
Make sentences of your own using the preposition of position given below. अब आपने ये Preposition ऑफ पोजीशन है, इनको खुद से अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना है। पहला है under, the cat is under the table. तो कैट जो है वो कहाँ पे है? अंडर द टेबल। तो अंडर इज अ Preposition. फिर है He made a journey around the world. उसने सफर किया पूरी दुनिया के गिर्द। Around is a Preposition. फिर है the there is a door between the two rooms. ये देखें डोर है बिटवीन द टू रूम्स। फिर है Horse jumped over the fence. आप देखें ये फेंस है और हॉर्स उसके ऊपर से छलांग लगा रहा है। He climbed up the wall. तो ये हमने Preposition को अपने सेंटेंसेस में यूज। O you who believe, fear Allah and speak words of truth. ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और हमेशा सच बोलो। हम अगर अपने अंदर ये सिफत पैदा कर लें कि हमने हमेशा सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना, तो इंशाअल्लाह सच बोलना हमें जन्नत के रास्ते की तरफ लेके जाएगा और हम इस दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी। तो प्यारे स्टूडेंट्स, कुरान मजीद को Urdu तर्जुमे के साथ पढ़ें। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।